नमस्कार दोस्तों, बिलीव क्लासेज की एक अगली कक्षा में आप सभी का स्वागत है। तो आज आज का जो टॉपिक हमारा वो जैसा ही मैंने कल बताया कि कल क्या पढ़ेंगे समतल दर्पण के बारे में, और समतल दर्पण के बाद हम ये पढ़ेंगे कि जो दर्पण है, दर्पण से जो प्रतिबिंब बनते हैं तो प्रतिबिंब बनने के कुछ नियम है कि जब प्रकाश किरण ऐसे आएगी तो कहाँ से जाएगी, सी से आएगी तब कहाँ से जाएगी, यदि समांतर होगी तो कहाँ से जाएगी, तो वो इसके नियम है। तो देखो पहला मैंने यहाँ लिखा है समतल दर्पण, दूसरा लिखा है प्रतिबिंब बनने के नियम। तो पहले पहले बात करता हूँ मैं समतल दर्पण की। तो देखो मैं यहाँ पे समतल दर्पण का जो चित्र है, जो फिगर है वो बनाता हूँ। एक सीधा समतल दर्पण है, ये है समतल दर्पण, ठीक है। ये समतल दर्पण है, इसमें आप सभी को पता है ये इस वाला भाग जो इधर वाला डेढ़ डैश वाला भाग है ये पॉलिश किया हुआ भाग होता है, जबकि जो इधर वाला भाग है इसको बोलते हैं परावर्तक, परावर्तक पृष्ठ, परावर्तक पृष्ठ बोलते हैं इसको। अब देखो समतल दर्पण वास्तव में होता क्या है, तो समतल दर्पण एक सीधा मिरर समतल होता है, जैसा जैसे समतल दर्पण का उदाहरण है, हम जो घर में हमारा फेस देखते हैं, बाल बनाते हैं, जो नाई कटिंग बनाता है, वो सभी जो, जो दर्पण होते हैं वो समतल दर्पण होते हैं। उनमें उतनी ही दूरी पर प्रतिबिंब या बिंब है वो उतनी दूरी पर होता है जितनी पर, जैसे बिंब जितनी दूरी पर है प्रतिबिंब भी उतनी दूरी पर होता है, इसलिए जितने हम हैं उतने के उतने ही दिखाई देते हैं सामने वाले में। तो यही क्या है समतल दर्पण। अब इसकी परिभाषा की बात है समतल दर्पण की, तो हम समतल दर्पण की परिभाषा यहाँ से बना सकते हैं। कैसे, देखो इसका परावर्तक पृष्ठ कैसा है, समतल। इधर वाला जो परावर्तक पृष्ठ है वो समतल है, ठीक है। तो इसे कौन सा दर्पण कहेंगे, समतल। तो ऐसा दर्पण, ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक, परावर्तक का मतलब जो परावर्तन करेगा, प्रकाश किरणों का परावर्तन करेगा, वह पृष्ठ कैसा होना चाहिए, समतल होना चाहिए, तो उसे कहेंगे समतल दर्पण। तो मैं लिख देता हूं परिभाषा यहाँ पर, ऐसा दर्पण, ऐसा दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ क्या हो, परावर्तक पृष्ठ समतल हो, क्या कहलाता है, समतल दर्पण कहलाता है, समतल दर्पण कहलाता है, ठीक है, समतल दर्पण कहलाता है। तो आप ये तो समझ गए कि समतल दर्पण किसे कहते हैं। फिर से सुन लीजिए कि समतल दर्पण उसे कहेंगे जिसका परावर्तक पृष्ठ, परावर्तक पृष्ठ समतल हो, समतल दर्पण कहलाएगा। अब समतल दर्पण के कुछ गुण होते हैं। समतल दर्पण क्या होते हैं, कुछ गुण होते हैं, या कह सकते हैं समतल दर्पण से, से बने प्रतिबिंब, बने प्रतिबिंब के गुण। समतल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनता है उसके कुछ ना कुछ क्या गुण होते हैं। तो पहला, पहला गुण पहले लिखता हूं फिर आपको समझाऊंगा कि प्रतिबिंब, प्रतिबिंब उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर, जितनी दूरी पर बिंब होता है होता है। और पहले को समझा देता हूं। तो प्रतिबिंब, जो प्रतिबिंब बन रहा है, हम जब फेस देखते हैं हमारा, तो प्रतिबिंब जो बनता है हमारा, उधर जो हमारा दर्पण है उसमें जो प्रतिबिंब बनता है वो उतनी दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर हम खड़े होते हैं। यदि यदि इस दर्पण के सामने, यदि मान लो मैं यहाँ खड़ा हूँ, ये 10 मीटर है, यदि 10 मीटर पर खड़ा हूँ तो इधर जो प्रतिबिंब बनेगा वो भी कितने मीटर पर बनेगा, 10 मीटर पर ही बनेगा। मतलब कहने का मतलब हो गया कि जितनी दूरी पर जो ये इधर वाला बिंब खड़ा है उतनी दूरी पर जो इधर वाला है वो क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब हो जाएगा। मतलब जितनी दूरी पर, जितनी दूरी पर आप खड़े होगे उतनी दूरी पर पीछे किसमें, दर्पण में क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। तो देख सकते हैं 10 मीटर पर यदि आपका बिंब है तो 10 मीटर पर ही आपका क्या होगा, प्रतिबिंब होगा। 10 मीटर पर यदि बिंब है तो 10 मीटर पर ही आपका प्रतिबिंब होगा। तो ये तो पहला हो गया। अब दूसरा है प्रतिबिंब का आकार, का आकार, आकार मतलब साइज बिंब के समान, बिंब के समान होती है। तो देखिए अब मान लो इतना बड़ा क्या है, बिंब है, इतना बड़ा बिंब है, तो जो दर्पण है सामने रखा है उस दर्पण में भी ये इतना ही बड़ा दिखाई देगा, इतना नहीं दिखाई देगा, नहीं छोटा नहीं बड़ा दिखाई देगा। मतलब सेम साइज का प्रतिबिंब बनेगा, जिस साइज का, जिस साइज का बिंब है उतनी साइज का प्रतिबिंब भी बनेगा। जैसे मान लो ये है, ये हमारा बिंब है, मान लिया मैंने 10 मीटर इसकी क्या है, हाइट है, 10 मीटर इसकी क्या है, हाइट है, तो ये इधर वाला होगा उसकी भी कितनी होगी, 10 मीटर ही इसकी हाइट होगी, इससे ज़्यादा नहीं होगी। जो एच होगी वो बिंब की एच मतलब बिंब की ऊंचाई और प्रतिबिंब की ऊंचाई, दोनों की ऊंचाई क्या होगी, सेम होगी, दोनों की ऊंचाई क्या होगी, सेम होगी। जितना बड़ा बिंब है उतना ही बड़ा क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। तो दूसरा भी हो गया। अब तीसरा आता है, तीसरा आता है दर्पण से, दर्पण से जो प्रतिबिंब बनता है, प्रतिबिंब बनता है वह सीधा और आभासी होता है। सीधा और क्या होता है, आभासी होता है। अब देखो समतल दर्पण से, समतल दर्पण से जब प्रतिबिंब बने, समतल दर्पण से जब प्रतिबिंब बने तो वो सीधा जैसा ये है इसका का ऐसा ही सामने बनेगा, मतलब सीधा बनेगा, उल्टा नहीं बनेगा। मान लो मार्कर का जो इस ये भाग है ये ऊपर की तरफ है तो उसमें भी आपको किधर दिखाई देगा, ऊपर की तरफ ही दिखाई देगा, ऐसा दिखाई नहीं देगा। ऐसा उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण होता है उसमें होता है उल्टा प्रतिबिंब, लेकिन जो दर्पण है समतल दर्पण है उसमें सीधा का सीधा ही दिखाई देगा। जैसे मान लो, जैसे मान लो मैं ऐसा बनाता हूँ, यहाँ पर एक गोला बनाता हूँ, मान लो ये कोई व्यक्ति है, ये कोई व्यक्ति है, तो ये इसका क्या है, चेहरा है, इसका चेहरा, तो जो प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा उसमें भी इसका चेहरा किधर होगा, ऊपर की तरफ ही होगा, यही उसका चेहरा होगा। ऐसा नहीं होगा कि ऐसे बन गया नीचे की तरफ, ये क्या हो गया, इसका चेहरा हो गया, मतलब उल्टा नहीं बनेगा, कैसा बनेगा, सीधा ही बनेगा। और नीचे लिखा हुआ आभासी, आभासी का मतलब है जिसे हम सिर्फ, जिसे हम सिर्फ आभास कर सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं, सोच सकते हैं, वास्तव में वैसा का वैसा नहीं होता है। जैसा इधर होता है वैसा का वैसा वास्तव में नहीं होता, वास्तविक नहीं होता, इसे बोलते हैं नॉट रियल। क्या बोलते हैं इसे, नॉट रियल, मतलब क्या नहीं है, वास्तविक नहीं है, आभासी है, तो इसे क्या बोलेंगे, आभासी। दूसरा हो गया। अब एक लास्ट पॉइंट आता है जिसे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पार्श्व है, पार्श्व है परावर्तन, पार्श्व है, पार्श्व परावर्तित, पार्श्व परावर्तित प्रतिबिंब, पार्श्व परावर्तित प्रतिबिंब। अर्थात इसका मतलब होता है, अर्थात बिंब का बायां भाग, बिंब का बायां भाग प्रतिबिंब का, प्रतिबिंब का दायां भाग होता है। अब देख लें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्श्व परावर्तन। पार्श्व का मतलब है एक साइड का भाग दूसरी साइड का भाग दिखाई देगा। यदि मैं दर्पण के सामने जाकर खड़ा होता हूं, यदि मैं दर्पण के सामने जाकर खड़ा होता हूं तो यदि मैं इस तरफ वाला हाथ उठाता हूं तो दर्पण में किस साइड वाला उठेगा, इस साइड वाला उठेगा। क्या होगा, पार्श्व हो गया। मतलब यदि इस हाथ को उठाएंगे तो कौन सा उठेगा, इस साइड वाला। यदि इस पार्ट्स को, इस भाग को, इस भाग को यदि देखा जाएगा तो वह दर्पण में किधर होगा, इस साइड वाला होगा। मतलब पार्श्व है, मतलब चेंज हो जाएगा। जैसे मान लो हाथ की हथेली आई है, तो यदि इस हाथ को हथेली को ऊपर करूंगा तो उसमें किधर वाली जाएगी, इस हाथ वाली, दर्पण में इस हाथ वाली ऊपर होगी। यदि इसको ऊपर करूंगा तो दर्पण में इस वाली ऊपर होगी, ना कि इस वाली, मतलब सेम नहीं होगा। जैसे मान लो ये है प्रतिबिंब, तो यदि ये इधर वाले हाथ को उठाता है तो इसमें इधर वाला तो इधर वाला हो गया, लेकिन इसमें किधर वाला उठेगा, इधर वाला। तो क्या होगा, पार्श्व हो गया। मतलब जैसा ये है वैसा का वैसा ये नहीं है। अगर ये इधर वाले हाथ को उठाता है तो किस जो दर्पण है उसमें इधर वाला उठेगा, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा, पार्श्व परावर्तन हो जाएगा। जब दायां भाग उठाएगा तो उसमें बायां भाग उठेगा, इसमें बायां भाग उठाएगा तो उसमें दायां भाग उठेगा। ये चारों के चारों इसके क्या है, गुण है। तो आप सभी क्या करेंगे, इन्हें नोट करेंगे और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जो जो मिटाने वाली चीजें वो मिटा देता हूं इधर से।
ठीक है, इतनी इतनी का स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर प्रतिबिंब बनने के हम नियम समझेंगे। तो जैसा स्क्रीनशॉट ले लिया आपने तो आगे आगे करते हैं प्रतिबिंब बनने के नियम। तो चाहे अवतल दर्पण हो चाहे उत्तल दर्पण हो, दोनों से प्रतिबिंब बनने के नियम सेम है। मतलब जो प्रतिबिंब बनते हैं वो कैसे कैसे बनते हैं, वो उनके जो नियम हैं जिनसे वो बनते हैं वो सभी सेम है। तो पहला पहला लिखता हूँ नियम फर्स्ट, प्रथम नियम है। प्रथम नियम है तो हम पहले बनाएंगे अवतल दर्पण से। अवतल यहाँ लिख देता हूँ, अवतल दर्पण से, दोनों के सेम है, अवतल दर्पण से। एक का समझ में आ जाएगा तो दोनों समझ में आ जाएंगे। अब पहले हम बना ले बना लेते हैं यहाँ पर क्या, एक अवतल दर्पण, फिर देखते हैं। ये अवतल दर्पण हो गया, यहाँ पर इसका ध्रुव होता है, सभी को पता है, यहाँ पे सी होता है, यहाँ पर अभी कुछ नहीं लिखेंगे, फिर लिखेंगे। तो पहला नियम है, यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के, मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर आए तो परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात वह मुख्य फोकस, मुख्य मुख्य फोकस हमने कल पढ़ा था, मुख्य फोकस एफ से, एफ से गुजरती है। तो पहला हो गया। तो देखो यहां समझाता हूं, ये प्रकाश किरण आ रही है, इधर जा रही है, तो इधर से आ रही है और इधर से जा रही है, और ये क्या है, अक्ष, अक्ष डैश जिसे बोलते हैं मुख्य अक्ष। तो मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर आ रही है, मुख्य अक्ष के समांतर जो किरण, यहां से क्या होगा, परावर्तन, परावर्तन के बाद जिस बिंदु से गुजर रही है इस बिंदु को क्या बोलेंगे, एफ बोलेंगे, जिसे क्या बोलेंगे, मुख्य फोकस। तो हम कह सकते हैं कि प्रकाश किरण जब समांतर आए तो किससे जाएगी, समांतर आएगी तो किससे जाएगी, मुख्य फोकस से जाएगी। अब इसका दूसरा उल्टा भी हो सकता है, मान लो ये क्या हो जाए, यहां से ना आए, किससे आए, एफ से आए। मैं कह रहा हूं कि जो प्रकाश किरण है वो किधर से आ रही है, प्रकाश किरण यदि मुख्य मुख्य फोकस, मुख्य फोकस एफ से आए, से आई तो कहां से जाएगी, यदि इस एफ से आएगी तो क्या हो जाएगी, समांतर हो जाएगी, किसके, किसके हो जाएगी, मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। तो हम कह देंगे ये इसका उल्टा हो गया कि यदि समांतर आएगी तो एफ से जाएगी, यदि एफ से आएगी तो समांतर हो जाएगी। तो ये दोनों सेम ही है, तो एक लिख सकते हैं यहां से पहला रूल हो जाएगा, यदि प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के, मुख्य अक्ष के समांतर समांतर आए तो परावर्तन, तो यहां से परावर्तन होगा, परावर्तन के पश्चात वह, परावर्तन के पश्चात वह किससे गुजरेगी, मुख्य फोकस से गुजरती है। तो पहला हो गया। अब दूसरा करते हैं, यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण वक्रता के अंदर सी से आए, वक्रता के अंदर सी से आए तो परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात वह पुनः सी से ही लौटती है, सी से ही लौटती है। अब देखो दूसरे को समझो, ये क्या है हमारा वक्रता के अंदर, यदि कोई प्रकाश किरण, यदि कोई प्रकाश किरण किससे आए, वक्रता के अंदर से, तो परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात वह किधर से जाती है, सी से ही वापस जाती है। अब सी से ही वापस क्यों जाती है, क्यों? क्योंकि जो सी होता है, ये जो वक्रता केंद्र होता है, ये अभिलंब, एक प्रकार का इसे अभिलंब ही कह सकते हैं। जो हमारा दर्पण में देखा कि अभिलंब, एक अभिलंब होता है जिस पर यदि प्रकाश किरण कोई गिरेगी तो 90 डिग्री कोण पर गिरेगी, 90 डिग्री के कोण पर गिरेगी तो वापस उसी से जाएगी, तो क्या हो जाएगा, उसी से जाएगी। तो ये क्या है, अभिलंब का प्रारूप ही है। तो अभिलंब पर गिरेगी तो किधर से जाएगी, अभिलंब से ही वापस। तो हम कह सकते हैं कि यदि प्रकाश किरण किधर गिरे, यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण वक्रता केंद्र पर गिरे या वक्रता केंद्र से होकर जाए तो वापस जब लौटेगी परावर्तन के पश्चात, यहाँ से परावर्तन होगा, परावर्तन के पश्चात जब लौटेगी तो वक्रता केंद्र से ही होकर वापस आएगी। तो दो दो रूल हो गए। अब तीसरा नियम लिखते हैं, तीसरा और इंपॉर्टेंट रूल है। तीसरा क्या है, यदि, यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण, यदि प्रकाश किरण, या ऐसा लिखते हैं प्रकाश किरण, या इसे स्टार्ट करते हैं, प्रकाश किरण, प्रकाश किरण दूर है पी पर जिस कोण से, जिस कोण से आपतित होती है तो परावर्तन के पश्चात, परावर्तन के पश्चात वह समान कोण से वापस जाती है। कहने का मतलब हो गया कि यदि आपतन कोण जितना होगा उसमें, आपतन कोण, कोण आई जितना होगा, परावर्तन कोण आर भी उतना ही होगा। तो इसे समझेंगे। इसे समझने के लिए आप पहले इतने इतने का स्क्रीनशॉट ले ताकि मैं उसको फिर से मिटा देता हूँ। तो देखिए स्क्रीनशॉट लें पहले, ठीक है। तो इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, फिर से बनाता हूँ। ये आपका अवतल दर्पण है, ये पी है, ये सी है, हमें अभी यही चाहिए। तो मान लो एक प्रकाश किरण ऐसी आई, ठीक है, और परावर्तन के पश्चात इधर चली गई। तो तीसरा नियम कहता है, तीसरा नियम यह कहता है कि प्रकाश किरण प्रकाश किरण जब ध्रुव पर टकराए तो ध्रुव पर जिस कोण से आएगी, ध्रुव पर जिस कोण से आएगी तो परावर्तन के बाद, परावर्तन के पश्चात तो है उसी कोण से, उतने ही कोण से, उतने ही मान के कोण से क्या हो जाएगी, वापस लौट जाएगी। तो देखो ये यहाँ पर कोण बन रहा है तो मैं इसे कोण आई नाम दे देता हूँ और इसे कोण आर नाम दे देता हूँ। आई और आर आपको पिछली कक्षा में बता दिया गया है कि क्या है, ये आपतन है और ये परावर्तन कोण है। तो मान लिया मैंने एक बार मान लिया कि जो आई है वो 30 डिग्री पर है, मतलब एक किरण है वो दूरों पर 30 डिग्री पर टकराई, 30 डिग्री के कोण के साथ टकराई। परावर्तन के पश्चात कोई आपसे पूछे कि परावर्तन के पश्चात वह कितने कोण से जाएगी, तो क्या कहेंगे आप, तो कितने से जाएगी, क्योंकि हमारे परावर्तन का नियम कहता है कि जितने कोण से किरण आएगी उतने ही कोण से वापस जाएगी। तो परावर्तन का जो नियम है वो किस पर लागू होता है, दर्पण पर लागू होता है। तो दर्पण पर लागू होता है तो हम कह देंगे कि यदि कोण आई तीस डिग्री है तो कोण आर कितना हो जाएगा, कोण आर भी तीस डिग्री हो जाएगा। तो दोनों क्या हो जाएँगे, सेम हो जाएँगे। तो तीसरा नियम कहता है प्रकाश किरण ध्रुव पी पर जिस कोण से, जिस कोण से आपतित होती है तो परावर्तन के पश्चात वह समान कोण से वापस जाती है। तो देखो मैंने आई और आर लिखा है, तो आप यहाँ से, आप यहाँ से यह बता सकते हैं कि आपको पता है कोण आई जितना होगा कोण आर भी उतना ही होगा। तो क्या कह सकता हूं मैं, कोण आई, कोण आई यदि ये आई है तो इसको भी आई बोल सकते हैं, अरे इसको भी आई बोल सकते हैं, क्योंकि यदि ये आई है, मान लो ये तीस डिग्री का है, तो जो होने वाला है वो भी तीस डिग्री का होगा, चाहे उसे आर लिखो चाहे फिर से क्या लिख सकते हैं, आई लिख सकते हैं। तो ऐसा आप समझेंगे। और ये तीसरा नियम है। तो इन नियमों को ध्यान में रखकर ही हम आगे क्लास में क्या करेंगे, प्रतिबिंब बनाएँगे। तो प्रतिबिंब कल की कक्षा में हम बनाएँगे, लेकिन एक प्रश्न करता हूं यहाँ पर किसका, समतल दर्पण का। समतल दर्पण से रिलेटेड एक क्वेश्चन है और आपको एक छोटी सी चीज और समझाई जाएगी अभी यहाँ पर। तो तीसरे नियम का अभी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वो चित्र है वो मैंने मिटा दिया, फिर से बना सकता हूँ, जल्दी से बना लें, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे। यहाँ पर पी है, कोण आई कोण आर, यहाँ पर हमारा सी है, ये आ रही है और ये वापस जा रही है, और इसके नीचे लिख ले कोण आई बराबर कोण आर, इतना इतने इतने का स्क्रीनशॉट लें नियम तीन का। तो शायद आपने ले लिया होगा स्क्रीनशॉट, तो इसको मिटा देता हूँ। अब एक क्वेश्चन करते हैं समतल दर्पण पर। देखो मान लो ये है हमारा समतल दर्पण, ये समतल दर्पण है और यहाँ पर, यहाँ पर रखा आपका बिंब, यहाँ पर रखा आपका बिंब, ये आपका बिंब रखा हुआ है। तो मैंने दे दिया कि ये है, इसकी ऊंचाई 10 मीटर है और यहाँ से यहाँ तक ये है कितना है, 20 मीटर है, मतलब इसकी लंबाई या दूरी। ये है दर्पण, इसको बोलेंगे समतल दर्पण। और इधर क्या बनेगा, इसका प्रतिबिंब बनेगा, तो जो कितना होगा आप सभी को पता है 10 मीटर ही होगा वो भी, और ये दूरी भी कितनी होगी, ये दूरी कितनी हो जाएगी, 20 मीटर हो जाएगी। ये आप सभी को पता है। लेकिन क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, मान लो क्वेश्चन नंबर 1 ऐसा आ जाए कि किसी समतल दर्पण के सामने, किसी समतल दर्पण के सामने बिंब, बिंब 20 मीटर दूरी पर रखा है, 20 मीटर दूरी पर रखा है, तो, तो बिंब और प्रतिबिंब के मध्य की दूरी बताइए। तो ये प्रश्न है, क्या कह रहा है कि किसी समतल दर्पण के सामने, यह समतल दर्पण है, इसके सामने 20 मीटर की दूरी पर क्या रखा गया है, बिंब रखा गया है 20 मीटर की दूरी पर। तो बताइए प्रतिबिंब तथा बिंब के मध्य की, प्रतिबिंब तथा बिंब के मध्य की, ध्यान से पढ़ेंगे इस लाइन को, बिंब और प्रतिबिंब। तो बिंब तो यह है और प्रतिबिंब यह है, इन दोनों के मध्य की दूरी बतानी है आपको। तो इन दोनों के मध्य की दूरी क्या होगी, तो आप देखेंगे, आप क्या देखेंगे कि बिंब कितनी दूरी पर है, पर आपको पता है कि समतल दर्पण उतनी दूरी पर क्या बनेगा, प्रतिबिंब। तो दोनों को क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, दोनों को जोड़ देंगे। तो क्या लिखेंगे, देखो 20 यहाँ पर है और 20 इधर बनेगी, तो इन दोनों के बीच की पूछी है हमें, तो, तो 20 तो ये हो जाएगी, 20 हो जाएगी, कितनी होगी टोटल 40 हो जाएगी। तो आंसर क्या लिख देंगे अपन, आंसर लिख देंगे बिंब और, बिंब और प्रतिबिंब के मध्य की दूरी क्या हो जाएगी, बिंब की दूरी, बिंब की दूरी प्लस प्रतिबिंब की दूरी। तो देखो क्या हो जाएगी, बिंब की दूरी है 20 मीटर और प्रतिबिंब की भी 20 मीटर, तो टोटल कितनी हो जाएगी, 40 मीटर। या इसको कैसे कह सकते हैं कि आपको पता है जितनी दूरी पर बिंब बनेगा, जितनी दूरी पर बिंब बनेगा उतनी दूरी पर प्रतिबिंब बनेगा, जितनी पर बिंब उतनी पर प्रतिबिंब। तो हम ये भी तो कह सकते हैं कि जो बिंब होगा उसका दुगुना ही हो जाएगा, अरे दोनों के मध्य की दूरी उसकी दुगुनी हो जाएगी, क्योंकि जितनी दूरी पर बिंब बन रहा है उतनी दूरी पर प्रतिबिंब बन रहा है। तो इसे दूसरे तरीके से ऐसे कह सकते हैं, इधर देख लेंगे क्या कह सकते हैं, बिंब और प्रतिबिंब के मध्य की दूरी को क्या कहेंगे, दो गुणा बिंब की दूरी, दो गुणा बिंब की दूरी, तो दो गुणा बिंब की दूरी, देखो बिंब की दूरी है 20 मीटर, तो कितनी हो जाएगी टोटल 40 मीटर, हमारा आंसर आ जाएगा 40 मीटर ऐसा आएगा। तो ठीक है, तो ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकता है, या क्या पूछ सकता है कि बिंब 20 मीटर दूरी पर रखा है तो बताइए प्रतिबिंब कितने मीटर प्रतिबिंब है वो दर्पण से कितनी दूरी पर रखा जाएगा। तो दर्पण से तो ये कितनी दूरी पर है 20 मीटर पर, लेकिन बिंब से कितनी दूरी पर है, बिंब से 40 मीटर की दूरी पर स्थित है। या ऐसा आ सकता है कि कोई प्रतिबिंब है, एक बिंब रखा हुआ है, कोई प्रतिबिंब है वो दर्पण से 40 मीटर की दूरी पर स्थित है, तो जो प्रतिबिंब, जो बिंब रखा है, जो प्रतिबिंब बन रहा है वो तो 40 मीटर की दूरी पर बन रहा है, तो बताइए जो बिंब है वो कहाँ रखा हुआ है, बिंब है वो दर्पण के सामने कहाँ रखा हुआ है, तो आप बताएंगे कहाँ रखा है, 40 मीटर की दूरी पर ही रखा है, क्योंकि जो प्रतिबिंब है और बिंब है दोनों का आकार क्या होता है, सेम होता है। तो आज की कक्षा में अपन इतना ही करेंगे, इतने का स्क्रीनशॉट ले लें, ये पूरा चित्र ऐसा कैसा, ये एक अलग तरीका है, ये अलग तरीका है, ऐसे भी ज्ञात कर सकते हैं इन दोनों को जोड़कर भी, या ये दोनों बराबर होते हैं तो दो से गुणा करके भी आप ज्ञात कर सकते हैं। तो इतने इतने का स्क्रीनशॉट लेंगे और कल, कल हम इसे आगे तो दर्पण से प्रतिबिंब बनते हैं, दर्पण से, दर्पण से जो प्रतिबिंब बनते हैं, प्रतिबिंब पहले हम कल अवतल दर्पण से प्रतिबिंब बनाएंगे, अवतल दर्पण से छह प्रतिबिंब बनते हैं जो कल की क्लास में छह के छह कंप्लीट करा दिए जाएंगे, अच्छे तरीके से समझा दिए जाएंगे, जो आपकी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन उनमें से जरूर आएगा ऐसा कैसा कि दर्पण के वस्तु इस स्थिति पर है तो बताइए किस स्थिति पर प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा तो उसकी प्रकृति कैसी होगी, वास्तविक होगा, उल्टा होगा, कैसा भी होगा, वो हम आगे क्लास में करेंगे। तो आज के लिए धन्यवाद।